Hello Friends, My name is Gamresh Shahdo और मैं आपसे यह कहना चूहूँगा कि अभी तक आप लेखो नभी अभी अप्लिकेशन प्लिकेशन नहीं किया है तो इस्टॉल कलिगे जहापे मेरी क्लास भी चलती है जहां पे मेनी quick classes दे चलते हैं तो free classes भी आप रहुलर दर सेते हैं everyday SSD में जितने भी आपके upcoming examations आ रहे हैं सारे sections के लिए आपको free classes on the program करना सिर्फ इतना है आपको किया अप्लिकेशन अर वहां पे आपको code type करना है विल्कुल टॉट पर देख सके हैं बिल्कुल आपको अच्छी लगरी है जो वीडियो प्रेजेंट करी जागी आपको सिंचा सिटी पर वीडियो उसको लाइक करी चैनल को ज़ादा ज़ादा सब्सक्राइब करें चलिए वीडियो देखते हैं बास नमारा है रोग ज़मको द्वारा संक्रमण का विरुवत करने के लिए एक जीव की चमता को क्या कहते हैं सिम्पल से भासा में अगर मैं आपको बताओं कि हामारे सरीर में रोगों से हमारी जो रच्छा कलता है उस सिस्टम को क्या कहते हैं यह simply आप से पूछा जा रहा है तो जो हमारे सरीर की immunity होती है जो हमारे सरीर की प्रतिरच्छा सिस्टम होता है वह रोगों से हमारे सरीर की रच्छा कलता है तो जो हमारे सरीर की immunity पावर होती है वही रोगों से हमारे सरीर की रच्छा कलती है तो इसका राटेंजर क्या हो हैं यह आपको मिलेंगी महराष्ट्रा राज में तो option जो इसका C है बिल्कुल सही है अगला प्रस्थ हमारा है गदर पार्टी की जो अस्थापना या कब की गई थी तो गदर पार्टी की जो अस्थापना या की गई थी एक नॉवंबर डेट थी एक नॉवंबर वर्ष 1913 की कहां पर की गई थी जगह आपके लिए इंपोर्टेंट है तो सैन फ्रांसिस्को नामक जगह थी यहीं पर आप की गई थी जो है गदर पार्टी की अस्थापना किसके दरा तो सोहन सिंग भाखना के दरा तो सोहन सिंग भाखना के दरा जो है गदर पार्टी की अस्थापना के गई थी एक नॉवंबर 1913 को तो इसे आप दिया देखेगा जगह थी सैन फ्रांसिसको अगला नवाब सली मुल्ला और मोहन सील मुल्क इन तिनों ने मुस्लिम लिग की अस्थापना में महत्पूर्ण भूम का निवाई थी परन्तु अगर हम वास्तविक संस्थापक की बात करें मतलब सबसे ज्यादा जो योगदान दिया था इस लिग की अस्थापना मुह दिया था आप्सन जो ए है आगा खा वाला ये आगा खा मुस्लिम लिग के पहले अदच बने थे और वास्तिविक संस्थापक के बात हम करें तो नवाब सली मुल्ला जो थे ये मुस्लिम लिग के वास्तिविक संस्थापक माने जाते हैं तता 1906 में मुस्लिम लिग की अस्थापना की गई थी अगला प्रसमा रहा है आपको बताना कि डेनमार्क की राजधानी वलतमान में क्या है तो प्रिजेंट टाइम में डेनमार्क की राजधानी क्या है तो को फेगन जो है यह डेनमार्क की राजधानी है वहीं प्राग किस देश की राजधानी तो चेक रिपब्ली कहने क चेक गड़राज की जो राजधानी है उसको हम प्राग कहते हैं और उटावा किस देश की राजधानी है तो कैनेडा की राजधानी को हम उटावा कहते हैं और व्यूनस आरेस किस देश की राजधानी है तो अर्जेंटीना की राजधानी को हम कहते हैं व्यूनस आरेस तो यह संचार उपग्रा इसमें से वो हमाना जाता है modem यानि option A इसका बिल्कुल सही modem अगला प्रस्मारा है वो software जो विद्वेश पूर्ण software को रोकने या हटाने के लिए उप्योग में लाया जाता है जो computer में files को नुकसान होने से मतलब बचाता है उसको हम क्या कहता है तो विद्वेश पूर software को हटाने और रोकने के लिए इस्तमाल में लाया जाता है antivirus यानि option जो इसका A है बिल्कुल सही है antivirus अगला important प्रस्मारा है बेक्रेल निमलिखित में से किसकी इकाई है तो बेक्रेल निमलिखित में से किसको इकाई है तो radio activity की यानि की radio धर्मिता इसका राइट एंचर हो जाएगा option जो भी ये इसका बिल्कुल सही है radio धर्मिता की इकाई को हम बेक्रेल कहते हैं अगला प्रस्मारा है flaming का जो बाए हाथ का नियम है उसके अनुसार जो अंगुठा होता है वह क्या दसाता है तो flaming के बाए हाथ के नियम के अनुसार जो अंगुठा होता है वह बल यानि की force का प्रतिनधित करता है तो राइट एंचर आपको जाएगा force यानि की बल का प्रतिनधित करता है अंगुठा फ्लेमिंग के बाई हाथ के नियम के अनुसार अगले अप्रस हमारा है लूबरिकेंट्स जो होते हैं जो भारी मसिंजरी को सुचारो रूप से चलाने के लिए उपयोग में लाई जाते हैं आपको बताना है कि जो लूबरिकेंट्स होते हैं किस प्रकार बनते हैं ये तो जो lubricants होते हैं ये petroleum के बने होते हैं तो right answer आपका होजएगा petroleum से अगला परसमारा है निम्लिकित में से कौन सा जो तत्व है वो आवलद सारने के सम्मू दो में मतलब सम्मू दो में रखा गया मतलब सम्मू दो से सम्वंदित है तो आवद सारने के समूध दो में निम्लिकित में से किसको रखा गया है तो इसमें से जो magnesium है उसको आवद सारने के समूध दो में रखा गया है तो right answer आपका हो जाएगा magnesium यानि option B इसका बिल्कुल सही है अगला प्रस्मारा है lithium और beryllium के बीच इसमें से जो कौन सा तत्तो है जिसमें उच पर्माळू तृज् Jahre होती है काफे important प्रस्था है तो lithium और beryllium के बीच जो लिथियम तट्तो होता उसकी जो पर्माळू तृज्ज़ा होती है वो उच जोड़े होती है किसकी जो पर्माडू त्रिज्या वो सबसे उच्छ होती है तो मैंगनिसियम और कैल्सियम के बीच जो कैल्सियम तत्त होता है यानि आप्शन भी हमारे बिल्कुल से कैल्सियम तत्त की जो पर्माडू त्रिज्या होती है वो सरवाधी कहने की उच्छ होती है अगला प्रस्मा अगला प्रस्ट हमारा है निम्लिकित में से कौन बायो गैस का घटक नहीं है काफी इंपॉर्टन प्रस्ट है तो दिये गए ऑप्सेंस में से बायो गैस का घटक कौन सा नहीं है तो नाइट्रोजन ऑक्साइड जो है यह बायो गैस का घटक नहीं है इसमें से बाकी तीनों ऑ आक्साइड, मेफिन और हाईडोजन ये सभी जो है बायो गैस के मुख्य घटक हैं अगला Hershea पॉर्टेंट प्रस हमारा है है एक सौस्ट मनुस्ट्र का जो हुर्द है होता है एक मिनित में कितनी बात हम धरकता है काफी हिंपर फॉर्टेंट पॉल्स ने भी अगला प्रस्मारा है, हाली में किस देश के द्वारा पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगटन जिसको ओपेक के नाम से जानते हैं, उसको छोड़ दिया गया था, तो दिये के options में से किस देश ने ओपेक को छोड़ दिया था, तो कतर इसका राइटेंश रोजा, कतर के द अदालत है, इसकी सुरुवात की गई थी, चतिस गड़ में, तो राइटेंश आपको जागा, चतिस गड़ में जो है, भारत की जो पहली इलो का दालत है, उसकी सुरुवात की गई थी, तो आप इससे याद देखिएगा, काफी important प्रस्न है, इसके बाद जो चतिस गड़ क campaign है, यह भी चतिस गड़ में चलाए जा रहा है, इसके अलावा, चतिस गड़ की एक महत्रपुन योजना है, गोधन न्याय योजना, इस योजना का नाम है, गोधन न्याय योजना, यह भी चतिस गड़ की योजना है, अगला प्रस्मारा है, समाधान से विकास योजना का स संबंद निम्लिकित में से किस राज्य से है तो हर्याना इसका राट एंसर हो जाएगा option A यह जो योजना है यह हर्याना राज्य की योजना है इसके साथ ही जो हर्याना है कि गवर्मेंट उसके तरह help me नामक mobile application भी launch किया गया तो help me नामक mobile application आप इसे याद रिखियेगा तता जो सब ट्रोपिकल फ्रूट एक्सपो हुआ था आप ध्यान दिजेगा सब ट्रोपिकल फ्रूट एक्सपो जो हुआ था 2020 का यह भी हर्याना में ही आयोजित किया गया था इसके बाद हर्याना में एक योजना चल लिए मेरा पानी मेरी बिरासत इसे भी आप ध्यान गया तो इतनी सारी चीज़े आपको याद अखनी है अगला प्रस हमारा है हाली में किस राज की सरकार ने अपने राज में अस्थानी लोगों के लिए जो है राज की 75% नोकरियां है उनको अरक्षित कर दिया मतलब हर्याना की जो 75% नोकरियां अपने लोगों के लिए वो हर्याना की अस्थानी लोगों को ही दिय जाएंगी अगला प्रस हमारा है वर्ल डेरी समिट 2022 का आयोजन किस देश में किया जाएगा तो वर्ल डेरी समिट 2022 का आयोजन किया जाएगा भारत में भारत में 2022 में G20 सिकर समिलन का आयोजन किया जाएगा और 2022 में हम अपने यूजना किस राज जो की famous यूजना है तो यह उडीशा राज जो की फैमस यूजना है तो होगा ध्यान देजेगा होकी का जो वर्ड कप अधेज का यह ओडीशा में खेला जाएगा तो आप इसे ध्यान देजेगा काफी important प्रस्तन है अगला important प्रसमारा है सोहराई और कोबर आर्ट्स ये जो famous आर्ट्स इनको मैं आपको बता तो इनको GI टेग हाली में दिया गिसी काले से न्यूज में है तो आपको बताना कि सोहराई और कोबर आर्ट्स जो है इनका संबंध किस राज्ज से है तो हाली में सोहराई और कोबर आर्ट्स को GI टेग दिया गिया है तता इनका संबंध जारखंड राज्ज से तो राट एंस राप आपको जागा जारखंड अगला प्रसमारा है निम्न में से किस देश की सीमा कैस्पियन सागर से लगती है तो कैस्पियन सागर की जो सीमा टोटल पांच देशों से लगती है तुर्कमेनिस्तान, अजर्बैजान, रूस, इरान और कजाकेस्तान यानि राट एंस राख वाजागा इन में से सभी अगला प्रसमारा है इसरो के वलतमान में जो प्रमूख है वोग कौन है तो इसरो के वलतमान में प्रमूख है के सीवन तो आप इसे ध्यान देजेगा तता डियाडियो के प्रमूख वलतमान में कौन है तो जी सतिस रडडी जो है वलतमान में डियाडियो के प्रमूख है अगला प्रस हमारा है वल्तमान में बिस्ट बैंक के अध्यच कोन है तो वर्ल्ड बैंक के वलतमान में अध्यच कोन है तो डेविट माल पास इसका राइट एचर हो जाएगा ओप्शन ए वर्ल्ड बैंक का हैट कॉटर आपको मिलेगा वासिंग अटन डीसी में अगला प्रसमा रहा है हाली में भारत का जो सबसे लंबा सिंगल लेन स्टील केबल सस्पेंशन ब्रीज है या किस राज जी में बनाई गया है काफी इंपोर्टन प्रसमा है तो हाली में भारत का जो सबसे लंबा सिंगल लेन स्टील केबल सस्पेंशन ब्रीज है या बनाए गया है अगला प्रसमारा है भागती थल सेना दिवस कब मना जाता है तो जो भागती थल सेना दिवस है या मना जाता है पंदरा जनौरी के दिन तो राइट एनसर आप को जाएगा पंदरा जनौरी के दिन जो है प्रति वर्ष भागती थल सेना दिवस मना जाता है अगला important प्रस हमारा है निम्न में से किस प्रसीद भ्यक्ति को सिमान्द गांधी के नाम से जाना जाता है तो किस व्यक्ति को सिमान्द गांधी के नाम से हम जानते हैं तो खान अब्दुल गफार खान इसका राटेंसर हो जाएगा खान अब्दुल गफार खान को हम सिमान्द गांधी के नाम से जानते हैं और मात्मा गांधी को हम बापू और राष्ट पिता कहते हैं मातमा गांधी को और मदन मोहन मालवी जी को हम कहते हैं महामाना क्या न कहते हैं मदन मोहन मालवी जी को महामाना के नाम से जानते हैं और बाल गंगादर दिलों को लोकमानी के नाम से जानते हैं तो ये भी आपको पता होना चीए आज का लाश्ट प्रस नमारा है कौन सा राज ये अपना स्थापना दिवस 22 मार्च के दिन मनाता है तो कौन सा राज अपना स्थापना दिवस 22 मार्च के दिन मनाता है तो बिहार इसका राटने चरह का बिहार जो अपना स्थापना दिवस वह 22 मार्च के दिन मनाता है और उत्तर प्रदेश जो अपना अस्थापना दिवस है वह 24 जनौरी के दिन मनाता है और बिहार अपना अस्थापना दिवस 22 मार्च के दिन मनाता है और जो सिक्कीम है सिक्कीम अपना अस्थापना दिवस 16 माई के दिन मनाता है और तेलंगाना अपना अस्थापना दिवस ज जल्दी मिलेंगे पार्ट जो हमारा अगला होगा उसमें, तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.